डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जो हमारी एक्सरसाइज है 4.1 क्लास इलेवेंथ उसको हम कंटिन्यू करेंगे। इसके हमने नाइन तक जो है वो प्रीवियस वीडियोस में सम्स को कंप्लीट किया है और बेसिक कंसेप्ट भी जो इसका है उसको भी। इस वीडियो में हम टेंथ से शुरू करते हैं। सेम वही mathematical induction का बेसिक हमें यूज़ करना है, जो क्या है n is equal to one के लिए हम चेक करते हैं, फिर n is equal to k के लिए हम ट्रू मान लेते हैं और n is equal to k plus one के लिए हमें प्रूव करना होता है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो सबसे पहले हमारी जो स्टेटमेंट है उसमें हम n is equal to one जो है वो यूज़ करेंगे। तो n is equal to one जो है वो कहाँ यूज़ करना है, लेफ्ट हैंड साइड में इस स्टेटमेंट में जिसमें n है और राइट हैंड साइड में इस स्टेटमेंट में, और दोनों साइड्स जो हैं वो इक्वल आती हैं, आनी भी चाहिए। कैसे करेंगे, अब लेफ्ट हैंड साइड में अगर हम देखें तो वन बाई थ्री एन, एन की जगह हमें वन रखना है तो थ्री वन जा थ्री माइनस वन, तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई थ्री वन जा थ्री प्लस टू फाइव। तो यही चीज़ जो है यहाँ पे लिखी हुई है, डॉट का मतलब है मल्टीप्लाई, टू मल्टीप्लाई फाइव, तो ये हो जाएगा वन बाई टेन। अब राइट हैंड साइड में अगर हम रखते हैं तो one by six multiply one six होता है प्लस फोर टेन, तो ये आ जाएगा वन बाई टेन। इस तरह से हमारी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड जो है वो दोनों इक्वल हैं, तो हम लिखेंगे it is true for n is equal to one. अब हम क्या करेंगे, let it is true for n is equal to k, हम जो है के के लिए इसको ट्रू मान लेंगे। तो के के लिए जब ट्रू मानते हैं तो उसका मतलब क्या है, उसका मतलब है कि जहाँ पर हमारे एन थे वहाँ पे हम उसको रिप्लेस करके के कर देंगे। तो ये हमारी आ चुकी है n is equal to k के लिए वैल्यूज़। ऊपर अपने स्टेटमेंट क्या लिखनी है, let it is true for n is equal to k. अब ट्रू होने के बाद हमें क्या करना है, हमें के प्लस वन के लिए इसको ट्रू प्रूव करना है। तो इसके लिए हमें के प्लस वन वाली वैल्यूज़ जो है वो पता होनी चाहिए। सबसे पहले हम इसी टर्म में के प्लस वन वाली वैल्यूज़ जो है वो सब्सटीट्यूट करेंगे के प्लस वन टर्म के लिए। लेफ्ट हैंड साइड में बाद में करते हैं, पहले राइट हैंड साइड को आपने के प्लस वन के लिए सॉल्व करके रख लेना है ताकि हमें फाइनल आंसर का पहले से पता हो कि हमें प्रूव करना क्या है। तो यहाँ पर ऊपर के है तो यहाँ हो जाएगा k plus one divide by six k plus one है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं six into k plus one plus four. तो मतलब फाइनल में हमें ये प्रूव जो है वो करना है। अगर आप चाहें तो इसको सॉल्व भी कर सकते हैं ताकि लास्ट में आंसर निकालना आसान हो। इस तरह रखेंगे तब भी हम इस आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं। अब जो है स्टार्ट करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से। लेफ्ट हैंड साइड में मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में सिखाया है कि जो के टर्म है, के टर्म तक तो हमें रखना ही है। अब एक्स्ट्रा जो है वो के प्लस वन लेना है, तो हम जो है प्लस करेंगे के प्लस वन टर्म। अब के प्लस वन इसमें जब रखते हैं हम तो कैसे आएगा, थ्री के था तो के की जगह हमने रखा के प्लस वन, इस टर्म में भी थ्री के था तो यहाँ रखेंगे हम के प्लस वन। अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो इसका सॉल्व करने के बाद ये टर्म बनेगी इस तरह से थ्री के प्लस थ्री। क्यों आएगा? क्योंकि ब्रैकेट के अंदर जो होता है उसके साथ दोनों के साथ मल्टीप्लाई करता है बाहर वाली टर्म जो है वो। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करके तो ये आ गया। ये स्टेटमेंट कहाँ से लिखी मैंने? ये आएगी हमारी के टर्म्स की वैल्यू जो हमने लेट की थी यहाँ पर के टर्म्स की वैल्यू, वो हमें इसकी जगह पे सब्सटीट्यूट कर देनी है। तो ये आ जाएगा k divide by six k plus four. अब जो है हमें इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो थ्री के एज इट इज़ रहेगा, थ्री माइनस वन हो जाएगा टू और थ्री प्लस टू हो जाएगा फाइव। अब जो हमारी स्टेटमेंट है फर्स्ट वाली, इसमें अगर आप देखें तो टू की टेबल कॉमन है, तो हमने टू को कॉमन निकाला तो यहाँ से बचेगा थ्री टू जा सिक्स या फिर टू थ्री जा सिक्स, थ्री आ जाएगा थ्री के, और यहाँ से टू कॉमन जाएगा तो टू आ जाएगा। तो ये और ये टर्म, अब इसमें कुछ हम कॉमन देख रहे हैं। अगर आप देखें नीचे जो है वो three k plus two, three k plus two, तो इनको कॉमन निकालते हैं तो फर्स्ट टर्म में से क्या बचेगा, के ऊपर बच जाएगा, नीचे टू, तो के बाई टू यहाँ से आ गया और यहाँ से ये चला गया तो क्या बचेगा one by three k plus five. अब इसको अगर हम एलसीएम लेते हैं तो टू और थ्री के प्लस फाइव, इनको हम नीचे लिखेंगे मल्टीप्लिकेशन में। अब टू है तो टू को छोड़ दो, थ्री के प्लस वन की मल्टीप्लाई के से, तो ये लिखा हमने। फिर थ्री के प्लस फाइव है यहाँ नीचे, तो थ्री के प्लस फाइव को छोड़ दो, टू की मल्टीप्लाई वन के साथ टू आ जाएगा। अब इसको अगर हम आगे सॉल्व करते हैं तो थ्री के स्क्वायर, के की मल्टीप्लाई फाइव के साथ फाइव के और प्लस टू। अब इसके अगर आपको फैक्टर बनाने हो तो कैसे बनाते हैं, हमें सबसे पहले टू की मल्टीप्लाई थ्री से कर लेनी है, तो सिक्स आता है, तो बीच वाले को इस तरह से ब्रेक करना है कि मल्टीप्लाई करने पर सिक्स आए और प्लस माइनस करने पर फाइव के। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम इसके फैक्टर जो बनाएंगे वो बनाएंगे थ्री और टू। तो इसको हम लिख सकते हैं three k square plus
ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਆ ਜਾ।
three k plus two k plus two. अब फर्स्ट टू में से कुछ कॉमन है, बिल्कुल थ्री के कॉमन है, तो यहाँ से आएगा के प्लस वन और यहाँ से टू कॉमन है तो के प्लस वन। अब के प्लस वन को हम लिखेंगे बाहर और यहाँ से बचेगा थ्री के प्लस टू। तो ये फैक्टर जो मैंने लिखे हैं वो इस तरह से बनाए गए हैं। अब इसके बाद जो हमारा थ्री के प्लस टू है ये ऊपर भी है और नीचे भी है, इसको आपने कर देना है कैंसिल। तो हमारी स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बन जाएगी वन और के प्लस वन की मल्टीप्लाई के प्लस वन ऊपर आ चुका है और नीचे हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स प्लस टू फाइव जा टेन। तो ये आने के बाद हमें जो बनाना था वो था नीचे के प्लस वन। अब वो कैसे बनाया हमने, अगर आप ध्यान दें इस स्टेटमेंट को तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, सिक्स के प्लस टेन को six k plus six plus four लिख सकते हैं, बिल्कुल, क्योंकि सिक्स प्लस फोर टेन ही होता है। तो फर्स्ट टू में से अगर हम सिक्स कॉमन निकालें तो यहाँ बचेगा के प्लस वन और प्लस फोर। तो इस तरह से ये स्टेटमेंट बनी है और ये हमारा फाइनल आंसर है जो हमने शुरू में नोट डाउन कर लिया था पहले ही के प्लस वन की वैल्यू को रख कर। इस तरह से हमने इस सम को सॉल्व कर देना है। नेक्स्ट है हमारा इलेवन सम, सेम यही मेथड इसमें यूज़ करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे, n is equal to one, तो हम जो है एन की वैल्यू वन रखेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या आएगी, वन बाई एन की जगह वन है तो एन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, एन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, तो टू थ्री जा सिक्स। अब ये जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड है वो तो हो जाएगी सिक्स, वन बाई सिक्स, या फिर ऐसे भी यहाँ पे मैंने one dot two dot three लिखा हुआ है तो डॉट का मतलब आपको मल्टीप्लाई ही याद रखना है। उसके बाद राइट हैंड साइड में भी सेम, ऊपर है एन, एन प्लस थ्री, तो one into one plus three कितना होता है four, divide by four, n plus n अगर वन है तो एन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, एन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, तो फोर से फोर हो जाएगा कैंसिल, तो ये भी आ जाएगा वन बाई सिक्स। तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल हैं तो हम लिखेंगे it is true for n is equal to one. अब जो है हम क्या करेंगे, let it is true for n is equal to k, तो के की वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो ये आ जाएगा के के लिए n is equal to k के लिए, for n is equal to k. क्या करना है के के लिए, बिल्कुल सिंपल स्टेप है। आपको करना क्या है, जहाँ एन दिखाई दे रहा है आपको वहाँ पे आपने के रख देना है, बस एन की जगह पे। अब ये वैल्यू जो है वो हमें के प्लस वन वाली टर्म का जब हम प्रूव करेंगे तो उसमें हमें इसको यूज़ करना है। तो यूज़ करना है तो हम पहले के प्लस वन वाली टर्म फाइंड आउट करते हैं कि के प्लस वन अगर हमें रखना है तो क्या हमारी स्टेटमेंट बननी चाहिए। अब ये जो है हमने एक बात नोट की कि के प्लस वन जब रखते हैं तो के तक तो हमारी टर्म ऐसे ही रहती हैं। अब के प्लस वन जब हमें रखना है तो इसमें इसी में के प्लस वन जो है वो वैल्यू रख के ऐड एक्स्ट्रा जो है हमें ऐड कर देना है। कैसे करेंगे, वन बाई के है तो के की जगह के प्लस वन हो गया, के प्लस वन है तो एक बढ़ा दो के प्लस टू हो गया, के प्लस टू है तो के प्लस थ्री हो चुका है। अब हमें ये एक बात नोट की थी हमने कि जहाँ पर के टर्म तक है इसकी वैल्यू जो है वो क्या है, ये वाली वैल्यू कहाँ से आई है, ये वैल्यू आई है यहाँ से, जहाँ तक ये टर्म लिखी हुई है उनकी वैल्यू है ये k into k plus three by four into k plus one k plus two. तो यही वैल्यू हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट की है इस जगह पर। तो इसको अब हम क्या करेंगे, हमने एक चीज़ नोट की कि यहाँ पे नीचे जो है कुछ कॉमन है, वो क्या कॉमन है, k plus one k plus two दोनों में है। तो इसको अगर हम बाहर लेते हैं k plus one k plus two को, तो यहाँ से बचेगा के into k plus three divide by four. तो ये हमने एज इट इज़ लिखा यहाँ पे, और यहाँ से k plus one k plus two चला गया तो क्या आ जाएगा one by k plus three. अब दोनों जो टर्म है अंदर उनका हम लेते हैं एलसीएम, तो four into k plus three. अब इसके नीचे फोर है तो फोर को छोड़ दो, के प्लस थ्री की जो मल्टीप्लाई है वो करेंगे हम ऊपर। तो मल्टीप्लाई कैसे कर रखी है हमने, के प्लस थ्री एक ऊपर भी था तो हमने इसका स्क्वायर लिख दिया। अब इसके नीचे के प्लस थ्री है तो इसको छोड़ दो, तो फोर के मल्टीप्लाई वन से फोर आ जाएगा हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, के प्लस थ्री का स्क्वायर, इसका फॉर्मूला जो होता है a square plus b square plus two a b, ये जो फॉर्मूला है वो हमने यूज़ किया यहाँ पे। तो के स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन और टू थ्री जा सिक्स के, ये बीच में लिख दिया टू ए बी वाली टर्म जो होती है, और साथ में है फोर प्लस का। अब जो है के जो बाहर है इसकी मल्टीप्लाई जब हम अंदर करते हैं तो क्या बन जाएगा, के की के स्क्वायर के साथ करेंगे तो के क्यूब, फिर सिक्स के स्क्वायर, फिर नाइन के और प्लस फोर, और नीचे आ जाएगा four into k plus three. अब जो नेक्स्ट स्टेप है हमारा वो हमने किस तरह से किया है, हमने इनको ब्रेक किया है ताकि सेम सेम स्टेटमेंट हमारे पास आए, कॉमन निकाल सकें हम। अब वो कैसे आएंगी, देखो के क्यूब हमने सेम रखा है, अब सिक्स के स्क्वायर है तो क्या हम इसको लिख सकते हैं two k square plus four k square, six k square ही बनेगा ना ये। तो इसको हमने ब्रेक करके लिख दिया टू और फोर में। ऐसा क्यों किया, क्योंकि हम बनाना चाह रहे हैं के प्लस वन। अब के प्लस वन का स्क्वायर कब बनेगा, के प्लस वन के स्क्वायर का फॉर्मूला होता है k square plus two k plus one. तो ये बनाने के लिए हमने ये इसको ब्रेक किया इस तरह से। अब ये ब्रेक करने के बाद नाइन के को भी हमने ब्रेक कर दिया के और एट के में। अब देखो इसका फ़ायदा क्या होने वाला है हमें, फर्स्ट थ्री टर्म में से हम के को निकाल सकते हैं कॉमन। तो के को कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से बचेगा के स्क्वायर, यहाँ से टू के और यहाँ से वन, और इनमें से हम फोर को कॉमन निकाल सकते हैं। तो फोर कॉमन आएगा तो सेम स्टेटमेंट ये वाली यहाँ पे बन जाएगी। अब इन दोनों ब्रैकेट को <clears throat> जो कि सेम है तो इनको हमने बाहर निकाल लेना है, या फिर आप क्या कर सकते हैं डायरेक्ट इसकी जगह पे इसका फॉर्मूला लिख सकते हैं। वो क्या होता है, k square plus two k plus one, ये किसका फॉर्मूला है, के प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है। तो इसकी जगह पे हमने यहाँ पे लिख दिया, इसकी जगह पे भी के प्लस वन स्क्वायर और इसकी जगह पे भी के प्लस वन स्क्वायर। अब ये दोनों में कॉमन है तो इसको हमने कॉमन निकाला के प्लस वन का स्क्वायर, तो यहाँ से बचेगा के और यहाँ से बचेगा फोर। तो इस तरह से अगर हम देखें तो कुछ कैंसिल भी होता है यहाँ पर। वो कैंसिल क्या होता है, वो कैंसिल होता है के प्लस वन। कैसे, ऊपर है के प्लस वन का स्क्वायर, तो स्क्वायर और ये एक के प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर जो स्टेटमेंट बचेगी वो हमारी बचेगी k plus one k plus four और divide by four k plus two और के प्लस three, ठीक है। तो ये हमारी स्टेटमेंट बच जाएगी। अब इतना अगर हम रखेंगे तो तब भी सही है ये। आगे हमने के प्लस वन टर्म के लिए इसको सॉर्ट आउट कर रखा है, तो इतना भी रख के ये भी करेक्ट है। तो ये था हमारा नेक्स्ट सम। इसके बाद जो है हमारे पास ट्वेल्थ सम है, बिल्कुल आसान है, सेम mathematical induction का ही यूज़ करना है इसमें। जो हमारी ये जीपी सीरीज़ होती है उसकी जो स्टेटमेंट है वो है ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन जो होता है। तो इसमें हमें इसको प्रूव करना है, तो क्या करेंगे हम, first for n is equal to one, n is equal to one के लिए इसको प्रूव करेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड में अगर हम n is equal to one रखते हैं तो ए और आर की वैल्यू है एन माइनस वन, तो वन माइनस वन ज़ीरो, और ये स्टेटमेंट हो जाएगी ख़त्म। और एक बात आपको याद रखनी है, किसी की पावर ज़ीरो जो है वो वन के इक्वल होती है, ना कि ज़ीरो के इक्वल होती है। तो ये आ जाएगा ए, लेफ्ट हैंड साइड हमारी आ गई ए। अब राइट हैंड साइड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, A into R raised power N, तो वन आ जाएगा माइनस वन और नीचे आर माइनस वन, तो ये दोनों सेम है, कैंसिल, तो यहाँ से भी हमारे पास आ गया ए। तो left hand side is equal to right hand side. अब हम लेट करेंगे, let it is true for n is equal to k. अब के के लिए हम ट्रू मानेंगे इसको, और जहाँ पर हमारी स्टेटमेंट में एन था वहाँ पे हम रख देंगे के। तो हमने यहाँ पे यही फॉर्मूला यूज़ किया है, जहाँ पे हमारे पास एन था वहाँ पे हमने के से सब्सटीट्यूट कर दिया है इसको। अब हम क्या करेंगे, अब हम के प्लस वन के लिए इसको ट्रू प्रूव करना है, तो उसके लिए हम राइट हैंड साइड को पहले ही नोट डाउन करके रखेंगे के प्लस वन के लिए। तो क्या बनेगी के प्लस वन के लिए, R power k plus one minus one divide by R minus one. तो मतलब लास्ट में हमारे पास इस तरह का आंसर जो है हमें बनाना है के प्लस वन टर्म के लिए। तो इसको नोट डाउन कर लेना है हमें। तो शुरू करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से। अब लेफ्ट हैंड साइड में के प्लस वन जब हम रखेंगे तो के टर्म तो आएंगी ही, के प्लस वन उससे एक ज़्यादा टर्म होती है। तो हमने क्या किया, यहाँ के माइनस वन था तो हमने इसको k plus one minus one लिख दिया यहाँ पे। तो अब जो है k plus one minus one, अगर इसको सॉल्व करोगे आप, k plus one minus one plus one minus one cancel, तो पावर कितनी बच जाएगी, सिर्फ के। तो इसलिए यहाँ पे हमने लिखा a r raised power k. उसके बाद यहाँ पे इसके नीचे कुछ नहीं है तो हम वन लगा के एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम आर माइनस वन ही आएगा यहाँ पर। अब जो है इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं। ये जो स्टेटमेंट है हमने जब एलसीएम लिया इसका, तो एलसीएम लेने के बाद ऊपर वाली स्टेटमेंट ये तो एज it is आएगी। यहाँ पर क्या हो जाएगा, a raised to power r sorry A r raise to power k था तो आर माइनस वन इसके साथ मल्टीप्लाई में आ जाएगा। अब जब हम इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो वो दोनों के साथ ही मल्टीप्लाई किया जाता है। तो इसकी मल्टीप्लाई are के साथ करेंगे तो r raise to power k plus one हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि r raise to power k तो बाहर था, एक आर जब अंदर था इसके साथ मल्टीप्लाई की हमने, तो इस तरह की स्टेटमेंट बनेगी। अब बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, इसलिए हमने a r raise to power k plus one लिखा और ए आर के की multiply one sorry minus one से करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा minus a r raise to the power k. अब नेक्स्ट स्टेप जो होगा हमारा, नेक्स्ट हमने क्या किया है, कॉमन, इसकी मल्टीप्लाई हमने अंदर की है तो a r raise to power k हो जाएगा और माइनस ए हो जाएगा। अब ये स्टेटमेंट और ये स्टेटमेंट कैंसिल कर दी हमने। क्यों कर दी कैंसिल? क्योंकि एक स्टेटमेंट इनमें से सेम है स्टेटमेंट, एक माइनस की है एक प्लस की है, तो इसको कैंसिल कर दिया जाएगा। उसके बाद ये जो स्टेटमेंट बनी है हमारी a r raise to the power k plus one minus a, इनमें से ए जो है वो कॉमन है, तो अगर हम ए को कॉमन निकालते हैं तो अंदर बचेगा a r raise to the power k plus one minus, यहाँ से ए चला गया तो माइनस वन और डिवाइड में आर माइनस वन है ये। तो यही स्टेटमेंट हमने अभी थोड़ी देर पहले नोट की थी, यही हमें इसमें प्रूव करना था। तो हम लिख सकते हैं thus it is true for n is equal to k plus one. Next statement है थर्टीन्थ। थर्टीन्थ में हमें बताया गया है prove the following by using the principle of mathematic induction. तो इसको अगर हमें प्रूव करना है तो क्या करेंगे हम, for n is equal to one, अब वन के लिए हम लेफ्ट हैंड साइड को अगर लेते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड कुछ इस तरह से बनेगी, one plus three by one, three by one कहाँ से बना, यहाँ से, टू वन जा two plus one three by one square one, तो फोर आ गया। राइट हैंड साइड में भी एन प्लस वन है तो वन प्लस वन, तो वन प्लस वन होता है टू, टू का स्क्वायर फोर, तो left hand side is equal to right hand side, it is true for n is equal to one. अब हम लेट करेंगे let it it is true for n is equal to k, k के लिए हम इसको ट्रू मान लेंगे, तो जहाँ जहाँ एन था वहाँ वहाँ हम रख देंगे के, और ये बन गई के टर्म्स की वैल्यू के प्लस वन स्क्वायर। अब यहाँ पर हमने क्या किया कि जो हमारी के प्लस वन वाली टर्म हम रखेंगे उसमें यहाँ पर हम इसको रख के देख लेते हैं, के प्लस वन जब रखेंगे तो k plus one plus one का स्क्वायर, मतलब के प्लस टू का स्क्वायर लास्ट में हमें निकालना है। तो इसको निकालने के लिए हमारी लेफ्ट हैंड साइड हम लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड है ये, इसमें हम के प्लस वन टर्म जब रखेंगे तो वन यहाँ पे क्या बन जाएगा, टू के था तो टू के प्लस वन हो गया और प्लस वन और नीचे के स्क्वायर था तो के प्लस वन का स्क्वायर। अब ये जो के तक हमारी टर्म है इनकी वैल्यू है के प्लस वन स्क्वायर, तो हम इसको लिखेंगे के प्लस वन स्क्वायर और मल्टीप्लाई है, इनके बीच में कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई है और साथ में ये वाली टर्म हमारी एज it is. अब इसको अगर हम सॉल्व करते हैं एलसीएम लेके, तो वन है तो वन के नीचे वन लगा के आपने एलसीएम लेना है, के प्लस वन का स्क्वायर, तो वन हो जब तो ये एज it is आ जाता है ऊपर, तो के प्लस वन स्क्वायर प्लस ये वाली टर्म यहाँ पर। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, ध्यान दो आप, बाहर जो के प्लस वन का स्क्वायर है नीचे भी के प्लस वन का स्क्वायर, तो इसको हमने कैंसिल किया। तो कैंसिल करने के बाद जो हमारी टर्म बची हैं वो कौन कौन सी बची हैं, ऊपर से k plus one square plus two k plus one plus one. अब ये जो है मैंने डायरेक्ट यहाँ पे लिखा है के प्लस वन का square, sorry k plus one plus one का स्क्वायर। ये कैसे लिखा, आपको एक बात नोट रखनी है, वो क्या कि k square plus two k plus one, पिछले एक सम में भी ये फॉर्मूला जो है वो आया था। क्या था ये फॉर्मूला कि अगर इस तरह की टर्म लिखी हुई है तो उसका फॉर्मूला होता है के प्लस वन का स्क्वायर। अब इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर अगर के था तो आया के प्लस वन का स्क्वायर, अगर के स्क्वायर की जगह के प्लस वन का स्क्वायर है तो हम लिख सकते हैं इसको k plus one plus one का स्क्वायर। अगर ये बात नहीं समझ आ रही है तो हम क्या कर सकते हैं, इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसको आप सॉल्व करो तो क्या बनेगा, k a square plus b square plus two a b, साथ में इसकी मल्टीप्लाई कर दो, प्लस टू के प्लस टू और प्लस वन। इसको सॉल्व करो, के स्क्वायर अलग रहेगा, प्लस टू के टू के हो जाएगा four k plus one plus one plus two four. अब इसको अगर आप इसके फैक्टर बनाओगे ना तो इसके फैक्टर क्या बनेंगे, के प्लस टू का स्क्वायर। तो सिंपल सी बात, इस तरह से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था हमारा कंप्लीट सम। नेक्स्ट जो है हमारे सम वो हम नेक्स्ट वीडियोस में कंप्लीट करेंगे।